नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग बीटीएससी के बड़े अपडेट के बारे में जानने वाले हैं। जैसे कि आप सबको पता चल गए होंगे कि बीटीएससी ने एएनएम को लेकर बड़ी अपडेट जारी किया है एग्ज़ाम पैटर्न को लेकर। तो क्या एग्ज़ाम होंगे ही अब, और आप लोगों का जो नियमावली थे 2018 वाले उनका क्या होने वाले हैं, और ये जो प्रक्रिया होंगे, जो चयन की प्रक्रिया होंगे बहाली की, वो कब तक अब होंगे? क्योंकि अगर 2018 वाले नियमावली को निरस्त किया जाता है तो सारा प्रोसेस में क्या कुछ चेंजेज होंगे, वो सारी जानकारियाँ आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो इस वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। तो चलिए हम लोग ऑफिशियली जो जानकारियाँ निकल कर आ रही है बीटीएससी की तरफ से वो देखते हैं। उसके बाद हम लोग पैटर्न जो नियमावली है उस पर भी चर्चा करेंगे कि क्या होंगे 2018 वाले नियमावली को। जैसे कि आप ये न्यूज़ देख चुके होंगे कि दस हज़ार एएनएम की होगी नियुक्ति, ये आपको पेपर में, आज के पेपर में देखने को मिल जाएंगे। लेकिन विभाग की तरफ से बीटीएससी के ऑफिशियली वेबसाइट पर अभी इसका कोई भी नोटिस नहीं आया है। ये सिर्फ अभी पेपर में दिया गया है कि दस हज़ार एएनएम की नियुक्ति विभाग तैयार, जो नियुक्ति होंगे उसके जो विभाग है तैयार कर रहे हैं प्रश्नों का पैटर्न। जैसे कि तेईस का जो नियमावली है उसमें एग्ज़ाम एग्ज़ाम कंडक्ट करने की सा, सारे एग्ज़ाम में दिया गया है। तो यदि उस पैटर्न पर लाया जाता है तो निश्चित रूप से प्रश्न पत्रों का जो पैटर्न है वो तैयार किए जाएंगे कि किससे कितना वेटेज दिया जाए, एएनएम कोर्स से कितना दिया जाए, किस तरीके से इनका जो जो प्रश्न पत्र होंगे, सिलेबस क्या होंगे, क्योंकि इसका सिलेबस भी डिफाइन करने होंगे, उसके बाद इसका प्रश्न पत्र तैयार होंगे। और अगर 2018 वाले नियमावली को निरस्त किया जाता है तो फिर से फॉर्म फिलिंग भी हो सकते हैं। तो वो अभी तो उस पर अभी कोई वैसा नहीं अपडेट आया है नियमावली को लेकर। यदि प्रश्न पत्र का इसमें अपडेट दिया गया, प्रश्न पत्र की यदि हम बात करें तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसमें जो प्रश्न पत्र रहेंगे उसका आपको जितना प्रतिशत प्राप्त होंगे उसका 0.5 गुना कर दीजिए, आपको उतना अंक मिलेंगे। जैसे कि यदि आप 50 प्रतिशत अंक ला रहे हैं तो उसका 0.6 मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपको 30 अंक मिलेंगे। और इस पर विभाग से अभी मंथन चल रही है, जैसे कि ये आयोग ने अभी तक ये डिसाइड किया और इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग से भी परमिशन लेने होंगे, उनसे मंथन किए जाएंगे कि किस तरीके से इनका कैडर तैयार किया जाएगा एग्ज़ाम का। तो इसको लेकर अभी जो कि स्वास्थ्य विभाग से बैठक ही चल रही है, उनके मंथन हो रही है कि इसमें क्या कुछ किए जाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं जिला स्तर पर एएनएम की बहाली पर रोक लगाने के बाद अब स्वास्थ्य विभाग ने दस हज़ार एएनएम की बहाली की तैयारी में है। जो जिला स्तरीय एएनएम की बहाली थी उस पर रोक लग गया, क्योंकि आप सबको पता है कि जिला स्तर से अब राज्य स्तरीय एएनएम की जो कैडर है उसको चेंज कर दिया गया है। और इसमें दस हज़ार ए एन एम की जो बहाली की जो तैयारी में है सरकार, जो आयोग है और जो स्वास्थ्य विभाग है, उसमें सीधी भर्ती बहाल होने वाली ए एन एम की परीक्षा तकनीकी सेवा आयोग के माध्यम से होगी। जैसे कि पहले दस हज़ार सात सौ नौ का जो विज्ञापन आया था अठारह वाले, उसमें सीधी बहाल करने की उसमें सारा कुछ दिया गया था, लेकिन उसको निरस्त करके अब जो दो हज़ार तेईस वाले नियमावली है, वैसे नियमावली के यहाँ पर जिक्र नहीं किया है, लेकिन ए एन एम की परीक्षा तकनीकी सेवा आयोग के माध्यम से होगी। और जो बी टी एस सी है वो ए एन एम का जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट करवाएंगे। और बहाली बहाली के बाद इनका जो स्टेट कैडर होगा, जो कि जिला कैडर से हटाकर अब आप लोगों को स्टेट कैडर कर दिया, तो इससे आपका प्रेफरेंस भी मिलेंगे। जो राज्य स्तरीय कर्मचारी का जो दर्जा होता है, जो लाभ होते हैं, वो सारे अब आप लोग को मिलेंगे, क्योंकि उनकी जो फैसिलिटी होती है राज्य स्तरीय कर्मी की, वो सारे अब आप सब जो ए एन एम कर्मी बहाल होंगे उन सारे को मिलने वाले हैं। क्योंकि पहले ए एन एम कर्मी जिला स्तरीय होते थे, लेकिन अब इसको राज्य स्तरीय कैडर कर दिया है, जिला स्तरीय कैडर नहीं रहा है। स्वास्थ्य विभाग ने दस हज़ार नियुक्ति के लिए तकनीकी सेवा आयोग से विमर्श किया है। जो स्वास्थ्य विभाग के तरह तरफ से जो वैकेंसी निकालती है वो आयोग को सौंपती है, जो कि ये वैकेंसी बी टी एस सी के द्वारा कंडक्ट करवाए जा रहे हैं। और जो इससे पहले दस अट्ठासी सौ तिरपन वाले आए थे वो स्वास्थ्य विभाग स्वयं किए थे, लेकिन ये बी टी एस सी को दे रहा है क्योंकि ये परमानेंट वैकेंसी है, तो इसको बी टी एस सी के द्वारा ही सारा कुछ इसका फॉर्म फिलिंग भी हुए हैं, ये आप सबको पता है। तो स्वास्थ्य विभाग बी टी एस सी से इन पर विमर्श मांग रही है। आयोग ने परीक्षा प्रश्नों के पैटर्न को लेकर विभाग से मार्गदर्शन मांगा है। जो बी टी एस सी है वो जो कि मार्गदर्शन मांग रहे हैं आयोग से भी, जो स्वास्थ्य विभाग आयोग से कि किस तरीके से इनका एग्ज़ाम लिया जाए। इसके बाद स्वास्थ्य विभाग की उच्च उच्च में प्रश्नों पत्रों के पैटर्न पर मंथन प्रारंभ हो गया है। जानकारी के अनुसार अभ्यर्थी को मिलने वाले जो अंकों की गणना परीक्षा में प्राप्त कुल अंकों के प्रतिशत को 0.6 गुना कर दीजिए, उसके अनुसार इनका जो अंक है वो दिए जाएंगे। तो ये सारी तो आप लोगों का यदि हम बात करें तो आप लोगों की जो जो बहाली है उनको लेकर ये अपडेट दिया है। लेकिन इसमें जो नियमावली है, क्या इसमें जो कि फॉर्म फिलिंग आप सबका हो चुका है, ये सबको पता है कि फॉर्म फिलिंग आप लोगों के पचास हज़ार के लमसम में हुआ है। यदि उसको रद्द किया जाता है, फिर से फॉर्म फिलिंग किए जाएंगे तो उसमें और भी कैंडिडेट बढ़ेंगे, क्योंकि न्यू फ्रेशर कैंडिडेट भी अब तैयार हो चुके होंगे, तो वो भी अगर पास आउट हो चुके होंगे तो वो भी निश्चित रूप से भरेंगे, तो नंबर ऑफ फॉर्म भी ज़्यादा भरा सकता है। यदि उसी की जो फॉर्म फिलिंग की जो प्रक्रिया है उसी पर यदि बहाली का प्रोसेस किए जाएंगे तो आप लोगों का।
जो कंपटीशन है वो थोड़ा कम ही रहेंगे, क्योंकि उसमें पचास हज़ार ही फॉर्म फिल हुए हैं। और उसमें यदि हम बात करें तो पैंतीस हज़ार कैंडिडेट का तो सिलेक्शन ही करना है काउंसलिंग के लिए, तो उसमें आप लोगों का सारा कुछ आप लोगों का सिलेक्शन होने की चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे। लेकिन इसमें अभी बदलाव किए जाएंगे नियमावली को या क्या कुछ किया जाएगा, इसको लेकर अभी आयोग के तरफ से कोई अपडेट नहीं आया है। इसमें भी नियमावली को लेकर कहीं पर भी जिक्र नहीं किया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि नियमावली को लेकर इसमें भी आपको कहीं पर जिक्र देखने को नहीं मिलेंगे। तो इस तरीके से 2018 की नियमावली में जो फॉर्म फिल किया गया 18 की नियमावली से, और परीक्षा का जो पैटर्न है वो 18 की नियमावली में बिल्कुल भी नहीं है। वो 23 का जो नया नियमावली पारित हुए थे संसद जो विधानसभा में, उसके आधार पर इसका भी अब चयन की प्रक्रिया किए जा रहा है। वैसे बीटीएससी की बात करें तो हाल ही में दो वैकेंसी की जो बहाली की प्रक्रिया है वो पुराने नियमावली से ही किए हैं। जैसे कि अभी काउंसलिंग हाल ही में समाप्त हुआ है डेयरी फील्ड ऑफिसर का, तो वो भी मार्क्स आधार पर ही सिलेक्शन का सारा प्रोसेस किया गया, उसमें कोई एग्जाम पैटर्न नहीं लिया गया है। लेकिन इसमें एग्ज़ाम पैटर्न का बात कही जा रही है कि एग्ज़ाम का जो प्रश्न पत्र है वो तैयार किए जा रहे हैं। उसके बाद साथ ही उनकी जो सिलेबस क्या रहेंगे वो सारा कुछ आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो कब तक इनके तरफ से बीटीएससी के ऑफिशियली अपडेट आएंगे कि इसका सिलेबस को लेकर कि क्या सिलेबस रहने वाले हैं। यदि अभी तैयार ही कर रहे हैं तो थोड़ा सा समय लगेंगे, क्योंकि सिलेबस को तैयार किए जाएंगे, फिर एग्ज़ाम कंडक्ट कराने में भी समय लगेगा, तो थोड़ा सा आप लोगों को इंतज़ार करने होंगे। और बीटीएससी अब आप लोगों को ऑफिशियली नोटिस भी जारी कर सकते हैं, जैसे कि पेपर में जब दे दिया गया है तो आयोग की तरफ से भी अब आप लोगों को ऑफिशियली जो नोटिस है वो देखने को मिल सकते हैं। और लगातार बीटीएससी की तरफ से ऑफिशियली नोटिस आ रहे थे और हम आपको बता रहे थे कि जल्द ही आप लोगों को अपडेट मिलने वाले हैं, और फाइनली आप लोगों को अपडेट आ ही गया है। और जैसे कि दो रोज़ से लगातार बीटीएससी की तरफ से ऑफिशियली नोटिस आ रहे थे, तो फाइनली आप लोगों की रिगार्डिंग भी ऑफिशियली नोटिस आ गया। आप सबको बहुत ही इंतज़ार थे। तो अब आप लोगों को क्या कहना है इसके समक्ष में कि एग्ज़ाम होना चाहिए या आप लोगों का जो किस आधार पर चयन की प्रक्रिया आपके जो मन में चल रहे हैं वो कैसे सही रहेंगे, तो वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.